दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जान लेंगे क्लास सिक्स के SCIENCE का सिक्सटीन्थ चैप्टर कचरा संग्रहण एवं निपटान के बारे में, और साथ ही जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो चलिए आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, इस चैप्टर्स का हेडिंग है कचरा संग्रहण एवं निपटान। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम यह बात जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर्स में हमें कौन सी बातें बताई गई हैं। तो फ्रेंड्स, इस चैप्टर्स में जो भी आपको सूचना दी जाएगी वो कचरे से संबंधित होगी। तो कचरा को हमें किस तरह हम संग्रहण करते हैं, किस तरह उसका निपटान करते हैं, यही चैप्टर में बताया गया है। कंपोस्टिंग क्या है, साथ में आप जान पाओगे कि बायोडिग्रेडेबल ये इन शब्द का आखिर क्या मतलब है, किस प्रकार से वर्मी कंपोस्टिंग की जाती है, ठीक है ना। कंपोस्ट क्या होता है, लैंड फिलिंग क्या होते हैं, ठीक है ना। साथ में पुनः चक्रण शब्द का आखिर क्या मतलब होता है, यानी प्लास्टिक्स का हम यूज जो है वो किस तरह हमें नहीं करना चाहिए, इन सभी के बारे में पर्यावरण को हमें किस प्रकार हम सुरक्षित रख सकते हैं, कचरा से विभिन्न प्रकार की बीमारियां हो सकती है, ठीक है ना। इन सभी के बारे में यानी पूरी तरह से कहा जाए तो एक प्रकार का ये अवेयरनेस एक लेसन है जहां पर आपको कचरे से संबंधित बातों को बताया जाएगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम ये बात जान लेते हैं कि आखिर हेडिंग्स में बताए गए आखिर इस कचरा शब्द का आखिर क्या मतलब होता है। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं, कचरा मतलब होते हैं वे पदार्थ जो निरर्थक होते हैं, वे पदार्थ जो बेकार होती है, वे पदार्थ जो जिनका हम यूज नहीं कर पाते हैं, अपशिष्ट पदार्थों को ही हम कचरा कहते हैं। इन्हें आपको समझना है। संग्रहण का मतलब होता है साधारण रूप से कलेक्शन करना, ठीक है ना, उन्हें एकत्र करना, ये होता है संग्रहण। और निपटान शब्द का आखिर मतलब होता है कि किस प्रकार उनसे निपटाया जा सकता है, उन्हें हम किस प्रकार से उन्हें रिसाइकल्ड कर सकते हैं, किस प्रकार से कचरे का पुनः चक्रण किया जाता है, यानी कचरा, कचरा से संग्रहण और then उसका निपटान, उनका रिसाइकल कैसे किया जाता है वेस्ट का, उस बायोडिग्रेडेबल जो हमारे उस कचरे जो है वो कैसे मिट्टी में तब्दील होते हैं, उन सभी के बारे में ही आज का ये चैप्टर है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स कचरे के निपटान में जो सबसे पहला शब्द है वह है कि भराव क्षेत्र आखिर क्या होता है। तो फ्रेंड्स भराव क्षेत्र उस भाग को कहते हैं, उस क्षेत्र को कहते हैं जहां पर कचरे का निपटान होता है, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं जहां अपशिष्ट पदार्थों को दफनाया जाता है, उसे हम भराव क्षेत्र कहते हैं।
भराव क्षेत्र से तात्पर्य यह है कि जहां पर कचरे यानी सड़े गले कचरे को क्या किया जाता है, किसी ऐसे जगह पर ले जाया जाता है जहां पर गड्ढे हैं मिट्टी के, वहां पर उस गड्ढों को उन कचरों के द्वारा भर दिया जाता है, ऊपर से मिट्टी भी दे दी जाती है। यह बात है भराव क्षेत्र का। भराव क्षेत्र के दौरान होता क्या है कि कचरे जो है वो अब है धीरे धीरे कंपोस्टिंग होते रहते हैं, वो धीरे धीरे तब्दील होते रहते हैं। किसमें? मिट्टी में। वो मिट्टी में बदल दिए जाते हैं, बहुत समय लगता है। कचरे का भराव क्षेत्र जो होता है, बहुत समय ऐसा भी देखा जाता है कि उनके ऊपर मिट्टी आ जाती है और धीरे-धीरे घास भी आ जाती है और वो जो क्षेत्र है बिल्कुल समतल हो जाता है और वो स्थान जो होता है वो खेलने लायक होता है या फिर वहां पर पार्कों की भी व्यवस्था की जाती है। बहुत ऐसे समय देखा जाता है कि कचरे से काफी ज्यादा मिट्टी हो चुकी है, इसे भी आपको समझना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स कचरे के बारे में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो भी कचरा हमारे घर में, हमारे आसपास जगहों पर जो बन रहा है, वो कचरों का हमें कम से कम हमें पैदा करना चाहिए, सबसे पहली बात। दूसरी बात यह है कि इस कचरे के निपटान के लिए हमें सरकारी लोगों के अलावा हमें खुद से कुछ काम करनी चाहिए ताकि जो कचरा है वो सही जगह पर पहुंचे, कचरे का उत्पादन कम से कम हो। साथ में यह बात भी आपको जान लेनी है, जो कचरा होता है ना फ्रेंड्स, उन्हें निम्नलिखित तरीकों से अलग किया जाता है। आप सभी ने काफी सारे जगहों पर देखे होंगे जो कचरे के निपटान के लिए जो बॉक्सेस रखे जाते हैं, जो गार्बेज के होते हैं, जो कचरे के होते हैं, वो नीले कलर का होता है और एक ग्रीन कलर का होता है। इससे पहले ये क्या है और इसे समझना है आपको। आप सभी को पता है जो कचरे बनते हैं ना फ्रेंड्स, हमारे, हमारे आपके घर में, सभी के घर में जो कचरे बन रहे हैं, ये जनरली ये दो प्रकार के होते हैं। एक प्रकार होता है जो मिट्टी में चेंज हो जाता है, जो सड़े गले कार्बनिक पदार्थों के होते हैं, जो अपशिष्ट पदार्थों के होते हैं, ठीक है ना, जो बदलकर ऐसे पदार्थ, ऐसे अपशिष्ट पदार्थ जो बदलकर चेंज होकर परिवर्तित होकर मिट्टी में बदल जाते हैं, ठीक है ना, बायोडिग्रेडेबल जिसे हम कहते हैं ENGLISH में, ठीक है ना, उन्हें, उन अपशिष्ट पदार्थों को हमें ग्रीन वाले बॉक्सेस में फेंकना चाहिए, ठीक है, समझना है आपको ध्यान से। और ऐसे अपशिष्ट पदार्थ जो आप किसी काम के नहीं है उन्हें हमें नीले में फेंकना चाहिए। तो नीले कौन से तरह के हो सक-, हो सकते हैं कचरे? वे हो सकते हैं कांच के टुकड़े, एल्युमिनियम के तार, ठीक है ना, किसी प्रकार के मेटल या फिर धातु से बने कुछ भी जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उन्हें हमें नीले वाले जगहों पर, नीले वाले जगहों आप देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी, वहां हमें फेंकनी चाहिए। तो इन प्रकार के दो प्रकार के जो आप साधारणतः हर जगह में आप कचरे के डिब्बे देखते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है ताकि कचरे का निपटान जो है वो आसानी से किया जा सके, ऐसे कचरे को आसानी से पहचान लिया जा सके कि कौन सा कचरा मिट्टी बनने के लायक है और कौन सा कचरा मिट्टी बनने के लायक नहीं है, ठीक है ना। इस बात को भी आपको समझना है। जैसा आप पिक्चर्स में भी देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, यहां पर निम्नलिखित जो बच्चे आप देख पा रहे हैं वो गड्ढे बनाकर कचरों का निपटान कर रहे हैं। कुछ दिन बाद ये कचरे मिट्टी में परिवर्तित हो जाएंगे, ठीक है ना। तो मिट्टी में परिवर्तित होने वाले जो कचरे होते हैं वो होते हैं कार्बनिक पदार्थों वाले, याद रखना है, ठीक है ना। कार्बनिक पदार्थों वाले जो कचरे हैं वो हो जाते हैं मिट्टी में चेंज, जैसे केले के पत्ते या फिर कुछ भी जो प्लास्टिक्स धातु के अलावा जितने भी सारे आप देख पा देख पा रहे हैं, पेड़ पौधे, जानवर, ठीक है ना, लकड़ियां, ये सभी कार्बनिक पदार्थ हैं, ठीक है ना। और जो कांच, जो शीशी, जो एल्युमिनियम के शीट, धातुओं की वस्तु है, वो अकार्बनिक पदार्थ होते हैं जो मिट्टी में बदल नहीं पाते हैं। पॉलिथीन्स होते हैं, सिंथेटिक काफी सारे मटेरियल्स होते हैं, वस्तुएं होती हैं जो मिट्टी में चेंज नहीं होती है। तो इस प्रकार से कचरों का भी डिवाइड किया जाता है, उन्हें विभाजित किया जाता है। इसे आपको समझना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वह है कंपोस्टिंग, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं कंपोस्टिंग क्या है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सड़े गले कार्बनिक पदार्थों का खाद में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को हम लोग कंपोस्टिंग कहते हैं। ध्यान देना है, सड़े गले कार्बनिक पदार्थों का जब वह खाद में परिवर्तित होने की जो प्रक्रिया है उससे हम लोग कंपोस्टिंग कह रहे हैं। ये कंपोस्टिंग काफी इंपॉर्टेंट है पेड़ पौधों के लिए। पेड़ पौधों को जब डेवलप होना होता है, उन्हें बढ़नी होती है। एक्चुअली एक साधारण वर्ड में आप कह सकते हैं कि ये पेड़ पदार्थों का खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है कंपोस्टिंग का, याद रखना है, ठीक है ना। उर्वरक, ऐसे उर्वरक जो प्राकृतिक में बनते हैं, जैसे कंपोस्टिंग। कंपोस्टिंग जो है वो पर्यावरण के लिए काफी सुरक्षित है, पेड़ पौधों के लिए सुरक्षित है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफी सुरक्षित है ये कंपोस्टिंग। और यह कंपोस्टिंग से अगर हम कंपोस्टिंग देते हैं किसी भी पेड़ पौधे पर, तो आप देखोगे जो पौधे हैं वो हृष्ट पुष्ट होने लगते हैं, उन पर लगे फल भी काफी बड़े होने लगते हैं। कंपोस्टिंग में यूज होने वाले जो तत्व हैं वो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफी पोषक प्रदान करने वाले तत्व होते हैं जो पेड़ पौधों को प्रदान करते हैं, याद रखना है आपको। और साथ में यह बात भी जान लेनी है कि बहुत ऐसे रासायनिक जो जैव पदार्थ होते हैं वो भी उर्वरक के रूप में, जो रासायनिक उर्वरक है वो भी पौधों के खाद्य पदार्थ के रूप में दिए जाते हैं, जो पर्यावरण के अनुकूल नहीं है, याद रखना है, ठीक है, जो पर्यावरण को दूषित बनाती है और साथ में हमारा स्वास्थ्य भी उससे हानिकारक होता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। यानी जो रासायनिक खाद है उसकी तुलना में जो कंपोस्टिंग में यूज होने वाले जो खाद है, ठीक है ना, जो प्राकृतिक रूप से बनाए गए खाद हैं, वो काफी अच्छे होते हैं। किसकी तुलना में? रासायनिक उर्वरकों की तुलना में। रासायनिक उर्वरक जो होते हैं काफी हानिकारक होते हैं, लेकिन कंपोस्टिंग्स हानिकारक नहीं होते हैं। इस बात को भी आपको समझना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि आखिर वर्मी कंपोस्टिंग अथवा कृमि कंपोस्टिंग शब्द का आखिर क्या मतलब होता है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं तो फ्रेंड्स, सड़े गले कार्बनिक पदार्थों को कृमि की सहायता से खाद बनाने की प्रक्रिया को वर्मी कंपोस्टिंग या फिर कृमि कंपोस्टिंग की प्रक्रिया कहते हैं। इसमें लाल केंचुए का ज्यादातर इस्तेमाल होता है या फिर लाल केंचुए जो होती हैं वो इनका उपयोग करती है, इस कंपोस्ट को बनाने के लिए हेल्प करती हैं, सहायता करती हैं, या फिर अन्य प्रकार के केंचुए भी सहायता करते हैं। याद रखना है आपको बातों को, ठीक है ना। जिस प्रकार आप पिक्चर्स में भी देख पा रहे हैं कि ये जो केंचुए हैं वो वर्मी कंपोस्टिंग्स कर रहे हैं, रासायनिक जो भी सड़े गले कार्बनिक पदार्थ हैं, ठीक है ना, उन्हें ये क्या कर रही है, उन्हें कंपोस्टिंग्स कर दे रही है, उन्हें खाद में परिवर्तित करने में ये सहायता प्रदान कर रही है। ये आप देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी। तो इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को वर्मी कंपोस्टिंग या फिर कृमि कंपोस्टिंग कहा जाता है। इसे आपको फ्रेंड्स अच्छे से समझना है। तो फ्रेंड्स जैसा आपने कुछ देर पहले जाना कि आखिर उर्वरक जो होते हैं वो एक खाद्य पदार्थ है जो पौधे लेते हैं या फिर पौधे के खाद्य पदार्थ के रूप में दिए जाने वाले पदार्थ को हम उर्वरक कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक रासायनिक और एक कंपोस्टिंग, ठीक है ना, ये जिसे हम लोग प्राकृतिक भी कहते हैं। रासायनिक में रसायन का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना, आप सभी को पता है, और जो कि पर्यावरण के लिए काफी हानिकारक होते हैं। और जो कंपोस्टिंग होते हैं उसमें प्राकृतिक रूप का, प्राकृतिक तरह से खाद्य जो है वो पदार्थ तैयार किए जाते हैं पौधों के लिए, ठीक है ना, वो भी एक प्रकार का उर्वरक है। उपकरक, उर्वरक के कैटेगरीज दो हैं, रासायनिक और प्राकृतिक, जिसमें हम लोग कंपोस्टिंग भी कहते हैं। तो वर्मी कंपोस्टिंग वह प्रोसेस है जिसमें कंपोस्टिंग्स में विभिन्न प्रकार के केचुओं की सहायता से उसे और भी अच्छे उर्वरक के रूप में तब्दील किया जाता है, उससे हम लोग वर्मी कंपोस्टिंग कहते हैं। ध्यान देना है फ्रेंड्स आपको। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि आखिर जो शब्द है बायोडिग्रेडेबल, इस शब्द का आखिर क्या मतलब होता है। जैसा आप सभी जानते हैं, ऐसे पदार्थ जो जो परिवर्तित होकर, जो बदल कर मिट्टी में तब्दील हो जाते हैं, ठीक है ना। बहुत ऐसे पदार्थ हैं जो कुछ दिन बाद बदल कर मिट्टी में बदल जाते हैं, मिट्टी में चेंज हो जाते हैं, मिट्टी जैसा उनका स्ट्रक्चर हो जाता है, जो जिससे पर्यावरण को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होता है, ठीक है ना। ऐसे पदार्थों को हम लोग बायोडिग्रेडेबल पदार्थ कहते हैं, ठीक है ना। वे पदार्थ जो मिट्टी में तब्दील हो जाते हैं कुछ दिनों बाद और पर्यावरण के अनुकूल होते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होते हैं, वो बायोडिग्रेडेबल पदार्थ होते हैं। अब है नॉन बायोडिग्रेडेबल पदार्थ, गैर बायोडिग्रेडेबल जो पदार्थ है वो आखिर क्या है, जो चेंज होकर बदल कर मिट्टी में नहीं तब्दील हो सकते हैं। जैसे मैंने कुछ देर पहले कहा, बहुत ऐसे कृत्रिम संश्लिष्ट जो रेशे होते हैं या फिर कांच के टुकड़े होते हैं, धातुओं के टुकड़े होते हैं, ठीक है ना, वो बदल नहीं पाते हैं। किसमें बदल नहीं पाते हैं? वो मिट्टी में बदल नहीं पाते हैं, इसे आपको समझना है। बहुत ऐसे जैसे अकार्बनिक पदार्थ हुए, अकार्बनिक पदार्थ इन सभी को हम कहते हैं, और ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट नहीं है या फिर बायोडिग्रेडेबल नहीं है, गैर बायोडिग्रेडेबल है, इन्हें मिट्टी में चेंज नहीं किया जा सकता, ये मिट्टी में परिवर्तित नहीं हो सकते। तो मिट्टी में परिवर्तित होने वाले वेस्ट जो होते हैं वो जनरली, वो साधारण रूप से वो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, आपको समझना है, ठीक है ना। तो ऐसे पदार्थ जिनके स्ट्रक्चर्स जो होते हैं उनमें कार्बन का काफी हद तक योगदान होता है, ठीक है ना, समझना है आपको। मानव शरीर भी एक कार्बनिक पदार्थ है, समझना है। लकड़ी, पेड़ पौधे जितने भी आप सब देख रहे हैं ये मिट्टी में परिवर्तित हो सकते हैं, ठीक है ना। तो अब है सबसे पहले आपको यह बात जानना कि आखिर कागज का पुनर्चक्रण, कागज का रिसाइकल भी कैसे हो पाता है। आप सभी जानते हैं कागज जो है काफी मूल्यवान चीज होती है, ठीक है ना, क्योंकि कागज को बनाने में काफी सारे पेड़ों को काटा जाता है। याद रखनी है आपको, पेड़ों को काटकर ही कागज को बनाया जाता है। इसीलिए जो कागज है उन्हें हमें सोच समझकर उसका इस्तेमाल भी करनी चाहिए, नष्ट नहीं करना चाहिए, और ज्यादा से ज्यादा प्लास्टिक्स को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक्स जो है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल पदार्थ है जिन्हें जो बदल कर मिट्टी में बदल नहीं सकती है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग जान लेते हैं कि आखिर प्लास्टिक वरदान है या फिर अभिशाप, इस टॉपिक के बारे में कुछ बातें कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी को मैंने कुछ देर पहले बताया कि प्लास्टिक जो होती है वो गैर बायोडिग्रेडेबल पदार्थ है, उनका जो चेंज है वो बदल नहीं सकती है मिट्टी के रूप में, इसीलिए ये पर्यावरण के लिए काफी हानिकारक होती है। और बहुत ऐसे जानवर आप देखे होंगे जो प्लास्टिक्स, शीशे, कांच के शीशे या फिर बहुत ऐसे धातुओं को खाकर वो बीमार पड़ जाते हैं, मर जाते हैं, यानी पर्यावरण को ये नष्ट करते रहे ये प्लास्टिक्स। और प्लास्टिक्स कभी भी मिट्टी में बदल नहीं सकता है, यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। इसीलिए आप अवॉइड करें, ठीक है ना, आप अवहेलना करें प्लास्टिक्स का यूजेस करने से।
ज्यादा से ज्यादा उन्हीं पदार्थों का यूज करें जो मिट्टी में बदल सकते हैं। आपको यह बात भी समझ लेनी है, यानी जो बायोडिग्रेडेबल हो सकते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं आखिर प्रश्न नंबर वन में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर वन, निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। कुछ सवाल आपको पूछे जा रहे हैं, उसके उत्तर आपको बताने हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर क में हमसे पूछे गए हैं, लाल केचुए किस प्रकार के कचरे को कंपोस्ट में परिवर्तित नहीं कर पाते हैं। जो लाल केचुए होते हैं वो किस प्रकार के कचरे को कंपोस्ट परिवर्तित नहीं कर पाते हैं। जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया, जो केचुए होते हैं वो सड़े गले कार्बनिक पदार्थों को कंपोस्ट में चेंज कर देते हैं, परिवर्तित कर देते हैं। बट कांच के टुकड़े हो, अगर धातुओं के कोई टुकड़े हैं तो उसे वो चेंज नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस सवाल का उत्तर हमें किस प्रकार से लिखना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं उत्तर में सिंथेटिक कपड़े, पॉलिथीन बैग, ठीक है ना, टूटे हुए कांच, एल्यूमिनियम आवरण, नाखून और टूटे खिलौने जैसे टुकड़ों के बिना गैर सड़ सकने वाले कचरे को लाल केचुए द्वारा खाद में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। यानी पूरी तरह से यह स्पष्ट हो गया है कि लाल केचुए जो होते हैं वो सड़े गले कार्बनिक पदार्थों को ही वो परिवर्तित कर सकते हैं कंपोस्ट में, जबकि सिंथेटिक कपड़े, पॉलिथीन का कोई आवरण या फिर एल्युमिनियम का कोई आवरण, ठीक है ना, उन्हें वो कंपोस्ट में चेंज नहीं कर पाते हैं, कंपोस्ट में परिवर्तित नहीं कर पाते हैं। क्योंकि ये जो सभी जो मैंने नाम कहे, सड़े सिंथेटिक कपड़े, पॉलिथीन, एल्युमिनियम का टुकड़ा, ये कार्बनिक पदार्थ नहीं होते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर ख में हमसे क्या पूछा गया है। क्या आपने अपने कंपोस्ट गड्ढे में लाल केचुओं के अतिरिक्त किसी अन्य जीव को भी देखा है? यदि हाँ तो उसका नाम जानने का प्रयास कीजिए, उसका चित्र भी बनाइए। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस प्रकार के प्रश्न के लिए हमें किस प्रकार से उत्तर को लिखना है। आप देख पा रहे हैं नंबर ख के लिए हमने आपके लिए उत्तर भी लिखा है। आपको लिखना है कि लाल केचुए के अलावा मकड़ियों, कॉमा छोटे कीड़े, कॉमा मक्खियों और बड़े कीड़ों आदि को गड्ढे में देखा जा सकता है। खाद भी रोगाणुओं से समृद्ध होती है जिसे बिना आंखों के देखा नहीं जा सकता है। यह भी आपको लिखनी है और आपको इस तरह का एक चित्र भी बना देना है। आप देख पा रहे हैं चित्र में भी आपके लिए बना दिया हूं, आप देख पा रहे हैं। इस तरह से अगर आप चित्र बना देते हैं तो काफी अच्छी होगी इस प्रश्न के उत्तर के लिए, ठीक है ना। करते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर टू में हमसे क्या पूछा गया है। प्रश्न नंबर टू आप देख पा रहे हैं, चर्चा कीजिए क्या कचरे का निपटान केवल सरकार का ही उत्तरदायित्व है या नहीं, ठीक है ना।
आपको चर्चा करना है इस विषय में, ठीक है ना। जैसे क्या कचरे का जो निपटान है केवल सरकार का ही उत्तरदायित्व है या फिर आम लोगों का, नागरिकों का भी उत्तरदायित्व है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर हमें किस प्रकार से देना है। आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको लिखना है कि कचरा निपटान न केवल सरकार का उत्तरदायित्व है बल्कि प्रत्येक नागरिक की यह जिम्मेदारी है। सबसे पहले आपको यह लाइन लिखना है कि कचरा निपटान न केवल सरकार का उत्तरदायित्व है बल्कि प्रत्येक नागरिक की जिम्मेदारी है ये कचरे का निपटान करना, कि कचरा को हम कैसे निपटान कर सके, कै, कैसे कचरा जो है वो इत्र तित्र जो है इधर उधर नहीं बिखरे, उसके बारे में भी कंसर्न होना है, समझदारी से काम लेनी है। अगर हम इतना कचरा पैदा करते रहेंगे तो बड़े पैमाने पर बीमारियां बढ़ेंगी। आप सभी को यह बात पता होनी चाहिए फ्रेंड्स कि कचरा जितना बढ़ेगा उतना बीमारियों जो पैदा करने वाले जितने भी सारे रोगाणु हैं ना, वो सभी बढ़ते रहेंगे और लोग जो है वो बीमार पड़ते रहेंगे। तो इसीलिए कचरा पैदा भी करना ज्यादा से ज्यादा यह भी काफी खराब बातें हैं, ठीक है ना। प्लास्टिक, पॉलीबैग जैसे गैर बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट भी पर्यावरण के लिए हानिकारक कारकों को जोड़ते हैं। जो पॉलिश, जो प्लास्टिक होते हैं, जो पॉलीथीन बैग्स होते हैं, वो तो बायोडिग्रेडेबल नहीं होते हैं, वो ऐसे वेस्ट जिन्हें जो मिट्टी में रूपांतरण नहीं हो सकता है। आपको समझना है बातों को, तो वो काफी पर्यावरण के लिए, एनवायरनमेंट के लिए काफी हार्मफुल होते हैं। हमें कचरे के उत्पादन को याद देना है, याद करना है फ्रेंड्स आपको, हमें कचरे के उत्पादन को कम करने के तरीकों को सुनिश्चित करना चाहिए कि कचरा जो है कम से कम हम कैसे उत्पाद कर सके, कैसे रिड्यूस कर पाए, उसके उत्पादन में हम कमी ला सकें, ठीक है ना। जहां भी संभव हो हमें अपने दैनिक उपयोग में पुनरावर्तनीय सामग्री का उपयोग करना चाहिए। आप सभी को पता है जितने सारे जो भी मटेरियल्स, जो भी वस्तुएं हम उपयोग कर रहे हैं, वस्तुएं ऐसी भी होनी चाहिए जो रिसाइकल हो सके, ठीक है ना, जिसका पुनः से इस्तेमाल किया जा सके। आप सभी को पता है कागज जो है वो रिसाइकल होते हैं, लेकिन प्लास्टिक्स जो है वो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट नहीं होते हैं, उन्हें हम मिट्टी के रूप में कंपोस्ट नहीं कर पाते हैं। समझ नहीं है आपको कुछ बातों को। तो कम से कम हमें कचरा पैदा करनी चाहिए और ऐसे वस्तुओं का उपयोग करना चाहिए जिन्हें रिसाइकिल हो सके, जिनका पुनः रूप से इस्तेमाल किया जा सके, ठीक है ना।
तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर ख में हमसे क्या पूछा गया है। क्या कचरे के निपटान से संबंधित समस्याओं को कम करना संभव है? यह आपका सवाल। कचरे का जो निपटान कर रहे हैं उसके, उससे संबंधित काफी सारी समस्याएं भी हैं, तो क्या उसे कम करना संभव है या नहीं? जैसा आप सभी जानते हैं कि कचरा अगर ज्यादा से ज्यादा पैदा होगा तो लोग ज्यादा से ज्यादा बीमार पड़ते रहेंगे और साथ ही पर्यावरण को काफी हद तक नुकसान भी होगा, ठीक है ना। तो अब है कि हमें कचरे के निपटान से संबंधित समस्याओं को कम हम कैसे कर सकते हैं उनके बारे में आपको बताना है। तो आपको लिखना है फ्रेंड्स कि हाँ, कचरे के निपटान से संबंधित समस्याओं को काफी हद तक कम करना संभव है। ये पॉसिबल है कि हम कचरे के निपटान से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उन्हें हम रिड्यूस कर पाएंगे, ठीक है ना। हमें उन सामग्रियों का उपयोग करना चाहिए जो पुनर्नवीनीकरण योग्य है। याद देना, याद करना है आपको फ्रेंड्स कि ऐसे सामग्री का उपयोग करना चाहिए जो रिसाइकल्ड हो सके, जिन्हें रिसाइकल किया जा सके, फिर से रिसाइकल करने के बाद हम उनका उपयोग कर सकें। गैर बायोडिग्रेडेबल सामग्रियों के उपयोग से बचें या कम करें। जो ऐसे सामग्री जिन्हें हम रिसाइकल नहीं कर पाते, वे सामग्री जो मिट्टी में चेंज नहीं हो पाते हैं, ठीक है ना, उन सामग्रियों का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। जैसा एज एग्जाम्पल, उदाहरण के रूप में अगर हम कहें तो सबसे बड़ा आज पर्यावरण के लिए सबसे हानिकारक जो अवयव है वो है प्लास्टिक्स, ठीक है ना। प्लास्टिक्स का उपयोग कम से कम करना चाहिए। कचरे के डिब्बे में कचरा फेंकने के दौरान हमें बायोडिग्रेडेबल कचरे को गैर बायोडिग्रेडेबल से अलग करना चाहिए और उन्हें अलग-अलग डिब्बे में फेंक देना चाहिए। जैसा आप सभी को मैंने वीडियोस में भी बताया फ्रेंड्स कि बहुत ऐसे जगह हैं, बहुत ऐसे प्लेसेस हैं जहां पर आप देखोगे कि दो प्रकार के कचरे के डिब्बे रखे हुए हैं। एक होता है नीला कलर का कचरे का डिब्बा और दूसरा होता है ग्रीन कलर का, हरा कलर का। नीले में किस प्रकार के कचरा को आपको फेंकना है मैंने वीडियोस में भी बताई, और ग्रीन कलर में किस प्रकार के कचरे को फेंकना है। जैसा ग्रीन कलर में आपको फेंकना चाहिए जितने भी प्रकार के कार्बनिक जो सड़े गले पदार्थ हैं जो रसोई घर में जो भी तैयार हो रहे हैं, ठीक है ना, उन्हें फेंकना चाहिए जो बायोडिग्रेडेबल होते हैं, जो चेंज होकर सड़ कर गल कर वो मिट्टी में चेंज हो जाएंगे, उन्हें हमें ग्रीन कलर के यानी हरे कलर के जो बैग्स होते हैं, थैले होते हैं या फिर कचरे के डिब्बे होते हैं, उन्हें उन पर फेंकना चाहिए। और जो ब्लू कलर के होते हैं ना, उन पर जो भी ग्लासेस होते हैं या फिर जितने भी मेटल्स के जो भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन उन्हें फेंकना चाहिए उस नीले वाले जार पे या फिर डब्बे पर। आपने काफी सारे जगह पर देखे होंगे प्लास्टिक्स के रैपर्स जो हैं उन पर नीले पर फेंकना चाहिए। तो इस तरह से काफी सुविधा होती है कि कचरे के जब निपटान किया जाता है, कचरे को कंपोस्टिंग करने के लिए जब तैयार की जाती है तो काफी इसमें सुविधा होती है। बहुत सारे जो सरकारी कर्मचारी हैं इससे जुड़े हुए होते हैं और साथ में बहुत सारे ऐसे व्यक्तिगत जो लोग होते हैं, हम जैसे सिटीजन्स नागरिक होते हैं, उन सभी का भी यह कर्तव्य होना चाहिए कि कचरों का जो उत्पादन है हमें सही रूप से करना चाहिए। ज्यादा हमें कचरा जो है वो उत्पादन नहीं करने चाहिए, ठीक है ना। और बायोडिग्रेडेबल कचरे को गैर बायोडिग्रेडेबल से अलग करना चाहिए, उन्हें अलग-अलग डिब्बे में ही फेंकना चाहिए, इत्र तित्र या फिर इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए। आप सभी को पता है केले के छिलकों को लोग खाकर केले के छिलकों को रास्ते में फेंक देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है ना। फ्रेंड्स हम लोग, हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर थ्री में हमसे क्या पूछे गए हैं। घर में बचे हुए भोजन का आप क्या करते हैं, यह है सवाल, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी को पता है, हमने बताया भी था, जो घर में बच जाते हैं भोजन उसे जो है किसी ऐसे लोगों को या फिर कैसे किसी ऐसे जानवरों को दे देना चाहिए जो भूखे हैं, ठीक है ना। समझना है आपको बातों को। तो घर में बचे हुए भोजन का क्या करते हैं, जानवरों को खिला देना चाहिए। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस सवाल का उत्तर हमें किस प्रकार से सजाकर लिखनी है, ठीक है ना। आपको लिखना है कि हम बचे हुए भोजन को जानवरों, आपको ब्रैकेट में लिखना है, या फिर जो भी सड़क पर मिल रहे हैं, सड़क या सड़क पर घूमने वाले को, को खिलाने के लिए उपयोग करते हैं। जो भी सड़े या फिर जो भी अच्छे भोजन है, सड़े को तो आपको फेंक देना है कचरे के डिब्बे में, लेकिन जो अच्छे भोज्य पदार्थ है लेकिन अपशिष्ट हैं, जो बच गए हैं लेकिन अच्छे हैं, उन्हें हमें भोजन, उन भोजन को जानवरों तक पहुंचा देना है। ये बात भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर ख में हमसे क्या पूछा गया है। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर ख में जो पूछा गया है, यदि आपको एवं आपके मित्रों को किसी पार्टी में प्लास्टिक की प्लेट अथवा केले के पत्ते में खाने का विकल्प दिया जाए, ऑप्शन दिया जाए कि आप किसमें खाओगे, आप प्लास्टिक के प्लेटों में खाओगे या फिर आप केले के पत्तों पर खाओगे, ठीक है ना। तो आप किसे चुनेंगे और क्यों चुनेंगे, यह है आपका सवाल। बहुत ही अच्छा सवाल है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी को पता है कि प्लास्टिक्स जो है वो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो है वो कचरा नहीं है, ठीक है ना। प्लास्टिक्स जो है वो सड़कर गलकर मिट्टी में परिवर्तित नहीं हो सकती है, लेकिन जबकि केला का जो पत्ता है वो हो सकता है। तो इसका सीधा सरल लक्ष्य जो आपका होना चाहिए वो केले का ही पत्ता होना चाहिए, क्योंकि केले का पत्ता जो है वो एक कार्बनिक पदार्थ है, वो सड़कर गलकर मिट्टी में चेंज हो सकता है, जिससे पर्यावरण का किसी भी तरह से नुकसान नहीं होगा। जबकि प्लास्टिक्स का यूज करना पर्यावरण के लिए काफी खतरनाक हो सकता है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर हमें किस प्रकार से लिखना है।
आपको लिखना है कि केले का पत्ता बेहतर विकल्प है, यह बायोडिग्रेडेबल है और इसे आसानी से निपटाया जा सकता है। दूसरी ओर प्लास्टिक की प्लेट में खाना अच्छा नहीं है क्योंकि प्लास्टिक्स नॉन बायोडिग्रेडेबल है, या आसानी से अपघटित नहीं होगा, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले कहा। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर फोर में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर फोर, विभिन्न प्रकार के कागज के टुकड़े को एकत्र कीजिए, पता कीजिए कि इनमें से किसका पुनः चक्रण किया जा सकता है, यानी रिसाइकिल फिर से इसका किया जा सकता है। विभिन्न प्रकार के कागज के टुकड़ों को आपको एकत्र करना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस प्रकार के प्रश्न के लिए हम किस प्रकार से उत्तर लिख सकते हैं। आपको लिखना है कि बाजार में उपलब्ध अधिकांश कागज पुनरावर्तनीय है, अर्थात समाचार पत्र, नोटबुक, पत्रिकाएं, पेपर शीट, लिफाफे आदि, ये इन सभी का पुनः चक्रण किया जा सकता है, ये फिर से रिसाइकल्ड हो सकते हैं, ठीक है ना। समझना है आपको बातों को। तो एग्जाम्पल्स के रूप में आपको लिखना है कि समाचार पत्र मिलते हैं बाजार पर, या नोटबुक, पत्रिकाएं, पेपर शीट, लिफाफे, ये सभी जो है इन सभी का पुनर्चक्रण किया जा जाता है। नेक्स्ट आपको आपसे पूछा गया है कि लेंस की सहायता से कागजों के उन सभी टुकड़ों का प्रेक्षण कीजिए जिन्हें आपने उपरोक्त प्रश्न के लिए एकत्र किया था। क्या आप कागज की नई शीट एवं पुनः चक्रित कागज की सामग्री में कोई अंतर देखते हैं? काफी अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ध्यान से समझना है। आपको पूछा गया एक लेंस लेनी है और जो कागज आपने लास्ट के क्वेश्चंस के लिए आपने जो सेलेक्ट किए थे कागज को, उन्हें आपको प्रेक्षण करना है, आपको पता लगाना है कि जो नई शीट है और जो पुनः चक्रित जो शीट है, ठीक है ना, उनमें आप कोई अंतर देख पा रहे हैं या नहीं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस प्रश्न का उत्तर हमें किस प्रकार से लिखनी है। अब देख पा रहे हैं नंबर ख, नई शीट और पुनः चक्रित शीट के बीच का अंतर काफी स्पष्ट है, ठीक है ना। सबसे पहले आपको लिखना है आमतौर पर पुनः चक्रित कागज की गुणवत्ता नई शीट से थोड़ी कम होती है। यह बात आपको लिख देनी है क्योंकि पुनः चक्रित जो कागज होती है ना, उसकी जो क्वालिटीज होती है वो नए से काफी कम होती है। यह बात भी आपको पता होनी चाहिए और वो देखने से ही आप समझ जाओगे कि बहुत ऐसे कागज होते हैं जो व्हाइट्स नहीं होते हैं, जो येल, जो उनका येलोइश एक पीलेपन का एक भाव होता है या फिर ग्रे कलर का आ जाता है। आप देखोगे बहुत सारे ऐसे पेपर्स या फिर शीट मिलते हैं बाजार में, ठीक है ना, लेकिन व्हाइट ही होते हैं, ब्लैंक होते हैं, लेकिन येलोइश एक कलर आता है या फिर आप कह सकते हो कि एक ग्रे कलर का एक ऊपरी एक आप देख पाओगे उनका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। तो आप समझ जाना है कि यह जो है रिसाइकल्ड पेपर है और पेपर जो है हम कॉपी किताबों के लिए लिखते हैं अपने स्कूल्स में, कॉलेजेस में या फिर ट्यूशंस में, तो हमें कम से कम का इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे पहले यह बात आपको जान लेनी है और कागज को नष्ट नहीं करना है। आप सभी को पता है कि कागज जो है उन्हें कैसे बनाया जाता है, उन्हें बनाने के लिए काफी सारे पेड़ों को काटा जाता है, आप सभी को पता होना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है ना। और पेड़ जो है हमारे पर्यावरण के लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं आप सभी को पता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर फाइव में हमसे क्या पूछा गया। प्रश्न नंबर फाइव, पैकिंग में उपयोग होने वाली विभिन्न प्रकार की वस्तुएं एकत्र कीजिए, इनमें से प्रत्येक का किस उद्देश्य के लिए उपयोग किया था, समूहों में चर्चा कीजिए। पैकेट के विभिन्न पैकेट में जो चीजें जो बेची जा रही हैं उन पैकेट्स को आपको वस्तुओं को एकत्र करना है और देख बताना है कि किस उद्देश्य के लिए किस प्रकार के पैकेट का इस्तेमाल किया जाता है, समूहों में चर्चा करनी है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी को पता है कि पैकेट में बहुत सारी चीजें जो है वो यूजेस की जाती हैं। जैसे आपको आप देख पा रहे हैं आंसर शीट्स में भी कि आमतौर पर आपको लिखना है, आमतौर पर उपयोग की जाने वाली विभिन्न प्रकार की पैकेजिंग सामग्री है, ठीक है ना। आपको इस प्रकार से सबसे पहले हेडिंग्स देनी है, देन आपको लिखना है कि नंबर वन कार्डबोर्ड, जूता, साबुन, बल्ब और अन्य बक्सों के रूप में उपयोग किया जाता है कार्डबोर्ड का। आप देखे होंगे कि बहुत सारे जो अपने अगर बहुत सारे शूज के दुकान में आप अगर आप गए होंगे, जूता या फिर साबुन, बल्ब, ये कार्डबोर्ड के एक पतले बॉक्स में ये जो है सामग्री बेचे जाते हैं, ठीक है ना। प्लास्टिक बैग, खिलौने, कवर या फिर साड़ी बैग, शॉपिंग बैग आदि प्लास्टिक बैग्स में ये होते हैं। एंड नेक्स्ट वन है कि लकड़ी के बक्सों में क्या होता है कि हार्डवेयर के लिए या फिर फलों की टोकरी के लिए और बक्से जो है वो लकड़ी के बक्सों का यूज होता है। हार्डवेयर जो है वो आप देखोगे कि बहुत सारे ऐसे लोहे के दुकान हैं जहां पर आ, आप देख पाओगे कि सीमेंट्स भी होती है, कुछ लोहे के सामान बेचे जा रहे हैं, कील बेची जा रही है, वो हार्डवेयर का दुकान है, वहां पर लकड़ी के बक्से होते हैं, ठीक है ना, याद रखना है। और फलों की टोकरी, जहां पर फल बेचे जाते हैं वहां पर आप देखोगे लकड़ी के बक्से ही जनरली उनके पास होते हैं। जूट बैग, जूट बैग आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो जूट बैग आप देखोगे बहुत सारे स्कूल बैग्स जूट बैग से बने होते हैं, शॉपिंग बैग या फिर सब्जी बैग आदि, ये सभी जूट बैग्स में ही होते हैं, ठीक है ना। इस प्रकार से आपको एक विभिन्न प्रकार की जो वस्तुएं हैं वो आप एकत्र कर लिया और सबका उद्देश्य समूहों में आपने चर्चा कर दिया कि इस प्रकार से विभिन्न प्रकार के बॉक्स जो है वो यूज किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेना कि प्रश्न नंबर फाइव के ख में हमसे क्या पूछा गया है। एक ऐसा उदाहरण दीजिए जिसमें पैकेजिंग की मात्रा कम की जा सकती है। पैकेजिंग की जो मात्रा है वह कम की जा सकती है, लेकिन आपको एक उदाहरण भी बताना है। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं कि पैकेजिंग सामग्री का पुनः उपयोग करके हम पैकेजिंग सामग्री को कम कर सकते हैं। जो पैकेट में मिल रहे हैं चीज, उनका अगर फिर से इस्तेमाल किया जा सके तो क्या होगा कि पैकेजिंग जो सामग्री है उन्हें हम कम कर सकते हैं। याद रखना है आपको इन बातों को। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर पांच के गौ में हमसे क्या पूछा गया। आप देख पा रहे हैं कि पैकेजिंग से कचरे की मात्रा किस प्रकार बढ़ जाती है। एक उस विषय पर एक कहानी आपको लिखना है, बताना है, डिस्कस करना है कि पैकेजिंग से कचरे की मात्रा किस प्रकार बढ़ती है, ठीक है ना। सबसे पहले तो आपको उद्देश्य को बताना है कि पैकेट आखिर क्यों की जाती है, ठीक है ना। वो आपको उस पर आपको बातों को लिखना है। देन आपको बताना है कि कैसे इसे हम कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना है, आप देख पा रहे हैं पैकेजिंग का मूल उद्देश्य उत्पाद को छेड़छाड़ से बचाना। जो भी आपका प्रोडक्ट है, जो भी उत्पाद है, उस उस पर कोई भी छेड़छाड़ी ना हो या फिर वो टूटे नहीं, वो सुरक्षित रहे, वह ताजा बना रहे, इसलिए पैकेटिंग करते हैं, पैकेजिंग करते हैं, ठीक है ना। हालांकि अधिकांश पैकेजिंग सामग्री का उपयोग उत्पाद को सुंदर बनाने तथा आकर्षक दिखने के लिए किया जाता है। इसे भी आपको बताना है कि पैकेजिंग सामग्री का जो यूज किया जाता है वो प्रोडक्ट अच्छा दिखे, सुंदर लगे, आकर्षक दिखे, ताकि लोग आके जल्द से जल्द खरीदें, इसलिए किया जाता है। दुर्भाग्य से पैकेजिंग सामग्री का एक बड़ा हिस्सा बेकार चला जाता है। आपको इस तरह से लिखना है कि दुर्भाग्य से पैकेजिंग का पैकेजिंग का सामग्री का एक बड़ा सा हिस्सा वो बेकार चला जाता है, वो रीयूज नहीं हो पाता है और कूड़ेदान में फेंक दिया जाता है। उदाहरण के लिए अधिकांश स्थानों पर कचरे के डब्बे चिप्स, बिस्किट आदि के कूड़े से भरे हुए हैं। अगर आपने ऑब्जर्वेशन किया होगा, ठीक है ना, तो देखे होंगे आप कि अधिकांश कचरे के डिब्बे में ज्यादातर चिप्स के चिप्स के पैकेट्स और बिस्किट्स के पैकेट्स जो हैं वो कूड़े कचरे और कूड़े के डब्बे में भरे पड़े हुए हैं। यह अनावश्यक रूप से कचरे की मात्रा को बढ़ाता है। यह अनावश्यक पैकेजिंग का कारण उत्पाद की लागत में भी जो सामान बिक रही है उसमें इस प्रकार के आकर्षणीय और सुंदर बनाने वाले जो कागज जो भी पैकेट लगाए जा रहे हैं उनके कारण उत्पाद का भी दाम जो है वो काफी बढ़ जाता है, ठीक है ना।
तो यह अनावश्यक पैकेजिंग का के कारण उत्पाद की लागत में भी वृद्धि करता है और हमें सामान जो है वो कॉस्टली हमें मिलती है, ठीक है ना। हमें गंभीरता से विचार करना चाहिए कि अनावश्यक पैकेजिंग को कैसे हम कम कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है। प्रश्न नंबर सिक्स, क्या आपके विचार में रासायनिक उर्वरक के स्थान पर अपेक्षाकृत कंपोस्ट का उपयोग उत्तम होता है? क्या आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कि रासायनिक उर्वरक के स्थान पर अगर आप कंपोस्ट का इस्तेमाल करें तो कंपोस्ट जो है वो ज्यादा उत्तम होता है। तो इसके विषय में आप क्या सोचते हैं वो आपके विचार को आपको बताना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस सवाल, तो सबसे पहले आपको लिखना है इस सवाल के उत्तर में, चलिए देख ले रहे हैं किस तरह से आपको इस क्वेश्चंस का आंसर जो है वो लिखनी है। निम्नलिखित कारणों से रासायनिक उर्वरकों की तुलना में कोई संदेह खाद का उपयोग करना बेहतर है। सबसे पहला लाइन आपको लिखना है। देन आपको लिखना है कि कंपोस्ट तैयार करना काफी आसान है, ठीक है ना। नेक्स्ट आपको बताना है कि जो खाद पर्यावरण के अनुकूल है, जबकि उर्वरक हमारे स्वास्थ्य और पर्यावरण को नुकसान पहुंचा सकते हैं। खाद को, कंपोस्ट को तैयार करना काफी आसान है, लेकिन खाद जो है, जो फर्टिलाइजर्स जो हैं, जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं, वो स्वास्थ्य के लिए, हमारे पर्यावरण के लिए काफी नुकसानदायक हैं। नंबर थ्री में आपको लिखना है कि कंपोस्ट हमारे पर्यावरण को दूषित नहीं करते हैं। जो प्राकृतिक रूप से बनाए गए जो खाद होते हैं, जो कंपोस्ट होते हैं, वो पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करते हैं, जबकि कंपोस्ट जैव अपघटित कचरे को प्राकृतिक में मिलाता है या पर्यावरण को संरक्षित रखता है। लेकिन जो रासायनिक जो खाद होते हैं, जो रासायनिक खाद, वो पर्यावरण को सुरक्षित नहीं करते हैं और साथ में हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे पर्यावरण के लिए काफी नुकसानदायक है। और वहीं दूसरी ओर कंपोस्ट काफी आसान है, बनाना भी आसान है उन्हें, और उनका इस्तेमाल भी पर्यावरण को दूषित नहीं करता है और ना ही हमारे स्वास्थ्य को यह नुकसान पहुंचाता है। तो फ्रेंड्स, यह था आज का वीडियो।